Hello everyone, welcome to Thrive Institute of Education online classes. और आज बात करने वाला हूँ मैं आपके सामने एक चैप्टर की जिसका नाम है Untill और Unless. Untill और Unless के बारे में आपने डेफिनेटली जरूर सुना होगा, पढ़ा होगा। इसका जनरल इस्तेमाल कैसे करना है, इसको यूज़ कैसे करा जाता है, इसके बोलने के तरीके क्या होते हैं, कॉन्सेप्ट कैसे काम करता है, ये मैं आपको आज के लेक्चर में कवर करने वाला हूँ। तो ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो बहुत काम की होने वाली है क्योंकि ये चैप्टर ग्रामेटिकल भी काफ़ी आपकी हेल्प करेगा और जनरल स्पीकिंग भी काफ़ी मदद करेगा। ये छोटे छोटे वाक्य होते हैं जो आपकी स्पीकिंग को काफ़ी इंप्रेसिव और काफ़ी अच्छा बल दिखा सकते हैं बोलने में भी। तो उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो में बने रहेंगे और ये चैप्टर को ढंग से समझेंगे। तो देखते हैं ये चैप्टर इस्तेमाल कैसे किया जाता है और कैसे बोला जाता है, चलिए देखते हैं।
चलिए शुरुआत करते हैं आज के चैप्टर की। आज मैं आपको दो तरह के कंजक्शन कराने वाला हूँ, एक है Untill और एक है Unless. ये दोनों कंजक्शन का इस्तेमाल हम आज करने वाले हैं और जानते हैं इनका यूज़ कैसे होता है। देखिए, Unless और Untill दोनों के अपने अपने साउंड होते हैं। अब बात करें Unless की, तो Unless के अंदर जो साउंड आता वो आता है जब तक कि ना, आ, या फिर त, जब तक कि नहीं, या फिर यदि नहीं। ये तीन साउंड में मैंने आपको बताया, आपको ध्यान रखने, जब तक कि ना, जब तक कि नहीं, या फिर यदि नहीं, ये तीनों साउंड। और अगर Untill की बात करें तो Untill में जो साउंड आते हैं वो होते हैं जब तक कि, जब तक, तब तक, या फिर जब तक कि नहीं। दोबारा बोल देता हूँ, जब तक, तब तक, या फिर जब तक कि नहीं। ये दोनों के दोनों कॉन्सेप्ट जो होते हैं वो नेगेटिव सेंटेंस में यूज़ होते हैं। इसमें नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, यानी इसमें नॉट नहीं लगाते हैं। इसमें एक जो नोट करने वाला पॉइंट है ना, वो आपको समझना है। अगर आपको सेंटेंस को ईजिली समझना है तो ये जो मैं आपको पॉइंट बताने वाला हूँ इसको आपको बड़ा ध्यान से समझना है और ये बहुत ही काम का पॉइंट है। ये इसकी चैप्टर पे, इसी नोट पे पूरा पूरा चैप्टर का बेस है। वो क्या है, देखिए, Untill का जो इस्तेमाल होता है वो समय के बारे में पता होने पर होता है, यानी कि हमें समय का बोध होता है, समय पता होता है, समय की बातें की जा रही होती है, यानी उसमें समय को डिफाइन किया जाता है, समय के बारे में पता होता है। तो समय का बोध होना यानी समय के बारे में पता होने पर इस चैप्टर का इस्तेमाल करते हैं। और जो Unless होता है इसमें एक प्रकार की शर्त का होना होता है। शर्त यानी किसी तरह की कंडीशन, यानी एक शर्त रखी जाती है, शर्त रखी होती है। और वो किस तरह से होती है, एग्जाम्पल देते हैं। तो पहले हम बात करते हैं Untill की। देखिए, अगर मैं कहता हूँ यहीं रुको जब तक तुम्हें जाने के लिए ना कहा जाए, यानी कि मैंने क्या बोला, यहीं रुको जब तक के लिए तुम्हें जाने के लिए ना कहा जाए। तो इसमें आप देखिए, मैंने कहा जब तक, यानी इसमें समय का बोध हो रहा है। मैंने कहा यहीं रुको, यानी कब तक रुको, जब तक तुम्हें जाने के लिए ना कहा जाए। तो इसमें समय की बात हो रही है, हो रही है ना समय की बात। तो समय की कंडीशन जो हो रही है, जो समय का बोध आ रहा है, इससे क्लियर होता है ये चैप्टर हमारा Untill से बनेगा। तो इसको कैसे इस्तेमाल करना है आपको, बहुत सिंपल सा तरीका है।
Stay here until you are permitted to go. एक बार दोबारा बोल देता हूँ, stay here until you are permitted to go.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए मैं कहता हूँ, मान लीजिए मैं कहता हूँ जब तक तुम नहीं कहोगे तब तक मैं नहीं आ जाऊँगा। जब तक तुम नहीं कहोगे, यहाँ पे भी समय का बोध है, यानी जब तक तुम कहोगे नहीं जब तक मैं जाऊँगा नहीं, तो समय का बोध क्या है, तुम्हारा कहना ही वो समय का वो समय है, जब कहोगे मैं जब जाऊँगा। तो I won't go until you permit to go, I won't go until you permit to go, ऐसे बनाएंगे। मान लीजिए मैं कहता हूँ उसे जब तक बाइक नहीं मिलेगी तब तक वह कक्षा में पास ना हो जाए या पास नहीं होगा। समझे मेरी बात? यानी जब तक उसको बाइक नहीं मिलेगी जब तक वो कक्षा में पास ना हो जाए या, तो यहाँ पे हम समय की बात कर रहे हैं, समय क्या है, उसका पास होना वो समय है। तो हम कैसे बोलेंगे, he will not get bike until he gets, he gets passed in class, है ना, कितना इजी। चलिए एग्जाम, अगला एग्जाम्पल भी लेते हैं। जब तक वह नहीं आता है, जब तक वह नहीं आता मैं इंतज़ार करूँगा। तो I will wait until he comes, I will wait until he comes. तो यहाँ पे समय का बोध था। लेकिन अगर हम Unless की बात करते हैं तो Unless में क्या होता है, शर्त का होना होता है, कंडीशन होती है शर्त की। जैसे कि कोई भी, मैं आप यहाँ पर Unless की बात कर रहा हूँ, ध्यान से समझना इसको। तो कोई भी सपना पूरा नहीं होता जब तक हम उसे पूरा करने के लिए मेहनत नहीं करते। तो यहाँ पे क्या आ रही है, कंडीशन आ रही है, शर्त आ रही है कि कोई भी सपना पूरा नहीं होता, कब तक नहीं होता, जब तक, जब तक क्या है, शर्त है कि हम उसे उसे पूरा करने की मेहनत नहीं करते। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, no dream comes true unless we work hard to make it complete, है ना इजी। चलिए एग्जाम्पल बोल देते हैं। अगर या फिर यदि तुमने पढ़ाई नहीं की तो तुम अनुत्तीर्ण हो जाओगे, अनुत्तीर्ण मतलब फेल हो जाओगे। Unless you study you will fail, यदि नहीं पढ़ते तो कंडीशन ये शर्त आ गई हमारे साथ। चलिए दूसरा लेते हैं एग्जाम्पल। इसी वक्त निकलने, निकले बिना हम वहाँ समय पर नहीं पहुँच सकते, यानी अगर हम अभी नहीं निकले तो हम वहाँ पे समय पे नहीं पहुँच सकते। यहाँ पे एक शर्त है, कंडीशन है। तो unless we leave right away we can't get there on time. दोबारा बोल देता हूँ, unless we leave right away we can't get there on time. इसी वाक्य को हम Unless के बीच में लगाकर भी बना सकते हैं, यानी अगर Unless को बीच में लगा तो भी बन जाएगा। तो we can't get there on time unless we leave away, है ना, कितना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो बहुत छोटा सा चैप्टर है, पर प्रैक्टिस करने से ये चैप्टर आपका और अच्छा हो जाएगा और स्ट्रांग हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो ये था हमारा आज का चैप्टर जिसका नाम था Untill और Unless. ये कैसे इस्तेमाल होते हैं, किस तरह से इसका यूज़ होता है, ये मैंने आपको आज की क्लास में बताया। लेकिन आपको इसको स्पीकिंग वाइज प्रैक्टिस में लाना है। जब आप इसको प्रैक्टिस में लाएंगे, एग्जाम्पल बनाएंगे, सेंटेंस बनाएंगे, तो आपको ईजिली सेंटेंस अच्छे से क्लियर हो जाएगा। बहुत छोटे छोटे चैप्टर्स होते हैं, लेकिन आपकी इंग्लिश को काफ़ी इंप्रेसिव और काफ़ी अच्छा बना सकते हैं। तो ज़रूरी है इस प्रैक्टिस, इन सेंटेंस पर प्रैक्टिस करें। कभी कभी सोचते हैं छोटा चैप्टर कर लेंगे प्रैक्टिस, नहीं, छोटे छोटे चैप्टर काफ़ी मदद कर सकते हैं अपनी इंग्लिश को इंप्रेसिव करने में। तो इनको कभी छोड़ना नहीं है, आपको अच्छे से मेहनत करनी है। तो ये आज की हमारी क्लास थी। अगर आपको आज की क्लास, आज का लेक्चर समझ आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इसी से मिलते हैं आपको हमारी नई नई वीडियो के जो आने वाली वीडियो है उसके अपडेट, और आप अपनी इंग्लिश को और इंप्रेसिव और अच्छी करा सकते हैं हमारी आने वाली वीडियोस को देखकर। तो I hope आपको अच्छी सी क्लास समझ आ रही हो। हमारे साथ बने रहें जब तक के लिए नई नई क्लास लाने करता हूँ, जब तक मैं नई क्लास लाता हूँ, जब तक के लिए बाय बाय।